नमस्कार, हेडलाइंस Bihar देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ प्रियांक सौरभ। अगर आपको कहा जाए कि Bihar के एक पूर्व उप मुख्यमंत्री को यह पता नहीं है कि Bihar के पहले मुख्यमंत्री कौन थे और पहले उप मुख्यमंत्री कौन थे, तो आपको जरा आश्चर्य होगा। और अगर ये बातें हम नेता प्रतिपक्ष विशेषकर Tejashwi Yadav, जो एक बहुत ही कम समय में उप मुख्यमंत्री बन गए थे Bihar के, Bihar जैसे एक बड़े राज्य के, उनको पता ना हो तो ये और भी ज्यादा आश्चर्यजनक है। जी हां, आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि हम इस मुद्दे पर बात करने लगे हैं। दरअसल Tejashwi Yadav ने आज Shri Krishna Singh, जो कि Bihar के प्रथम मुख्यमंत्री थे, उनकी पुण्यतिथि पर नमन किया। जाहिर सी बात है, तमाम नेता करते हैं, आम जन भी करते हैं, लेकिन उन्होंने Shri Krishna Singh को पहचाना तक नहीं, बल्कि उनके जगह पर Anugrah Narayan सिन्हा को उन्होंने नमन कर दिया। आप पहले ये ट्वीट देखिए। आप इस ट्वीट में देख रहे हैं कि किस तरीके से इसमें Tejashwi Yadav ने लिखा है कि Bihar के प्रथम मुख्यमंत्री Shri Krishna Singh ji को उनकी पुण्यतिथि पर सादर नमन। उन्होंने नमन किया है, लेकिन क्या ये Shri Krishna Singh हैं? आप तो जानते होंगे। एक आम आदमी अगर यह भूल करे तो शायद ये लोग इग्नोर कर दे, लेकिन एक ऐसा आदमी जो Bihar में नेता प्रतिपक्ष की भूमिका निभाता हो और जो खुद उप मुख्यमंत्री पद संभाल चुका हो, उनसे ये भूल की उम्मीद नहीं की जा सकती। ये जाहिर सी बात है कि किसी भी बड़े नेता का जो सोशल मीडिया है वह कोई टीम संभालती है तो ये भूल किसी टीम से ही हुई होगी, लेकिन अगर जिम्मेदारी एक बड़े नेता की है तो उस पर मॉनिटरिंग भी वो करते हैं कि आखिर कुछ गलत तो नहीं हो रहा है। लेकिन अब देखिए, एक बार फिर से हम आपको वो ट्वीट दिखा रहे हैं। क्या Tejashwi Yadav को नहीं पता है कि Anugrah Narayan सिन्हा कौन थे और Shri Krishna Singh कौन थे? Bihar विभूति Anugrah Narayan सिन्हा, उनकी तस्वीर लगाई गई है श्री बाबू यानी Shri Krishna Singh के पुण्यतिथि के अवसर पर। जो ग्राफिक्स बना है, जो प्लेट्स बनाते हैं, खासकर जो आ, सोशल मीडिया मैनेजर होते हैं, वो प्लेट्स बनाकर, विशेषकर जो किसी बड़े नेता का होता है तो उसमें प्लेट्स बनाकर, ग्राफिक्स बनाकर सोशल मीडिया पर उन्हें नमन करते हैं या फिर जन्मदिवस पर बधाई देते हैं या फिर कुछ और। लेकिन यहां पर इतनी बड़ी भूल की उम्मीद तो नहीं की जा सकती थी। Tejashwi Yadav के ऑफिशियल पेज से यह ट्वीट किया गया और सबसे बड़ी बात, इतनी देर में अब तक इन्हें बदला भी नहीं गया कि क्या सच में ये Anugrah Narayan सिन्हा हैं या Shri Krishna Singh हैं। क्या उन दोनों में किसी को फर्क नहीं दिखता? दोनों एक समकक्ष थे, ये भी जानने वाली बात है। Shri Krishna Singh और Bihar Bihar विभूति Anugrah Narayan सिन्हा दोनों एक समय के ही नेता थे, एक Bihar के मुख्यमंत्री थे और एक उप मुख्यमंत्री थे, लेकिन दोनों की तस्वीर तो एक नहीं हो सकती, ये समझना चाहिए था। बहरहाल देखने वाली बात होगी कि इस पर Tejashwi यादव भूल सुधार कब करते हैं। अब बढ़ रहे हमारे साथ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।